हरे कृष्णा। आज हम चौथे अध्याय का चौंतीसवां श्लोक पढ़ेंगे, 4.34। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है जो हमें बताता है कि अगर हमें भक्ति, भगवान या इन सब चीजों के बारे में ठीक से समझना हो तो Bhagavad Gita के निर्देश के अनुसार ये हमें एक गुरु से जाकर सीखना चाहिए। ये नहीं कि हम अपनी मर्जी से कोई भी किताब उठाएं, पढ़ें या अपनी मर्जी से कुछ भी करें। जैसे अगर हमें एजुकेशन लेनी है तो हमें एक सिस्टमैटिक इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना पड़ता है। अगर हमें डॉक्टर बनना है तो हमें एक मेडिकल कॉलेज ज्वाइन करना पड़ता है। अगर हमें सीए करनी है तो हमें आईसीएआई ज्वाइन करना पड़ता है, और अगर हमें ग्रेजुएट बनना है तो किसी यूनिवर्सिटी के किसी कॉलेज को ज्वाइन करना पड़ता है। तो हर जगह एक सिस्टमैटिक एजुकेशन जब हम लेते हैं तो ही फायदा होता है लाइफ में। तो Bhagavad Gita भी उसी बारे में डायरेक्शन दे रही है श्लोक में। मैं पढ़ रहा हूं श्लोक आपके लिए। तत्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदिक्ष्यन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिन तत्वदर्शिना। श्री भगवान कह रहे हैं, तुम गुरु के पास जाकर सत्य को जानने का प्रयास करो, उनसे विनीत होकर जिज्ञासा करो और उनकी सेवा करो। स्वरूप सिद्ध व्यक्ति तुम्हें ज्ञान प्रदान कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने सत्य का दर्शन किया है। श्रील प्रभुपाद इसके परपट में समझा रहे हैं कि सत्य को जानने का प्रयास, यानी कि भगवान को जानने का प्रयास, भक्ति क्या है, भक्ति में क्या करें क्या ना करें, इन चीजों को जानने का प्रयास हमें गुरु के माध्यम से करना चाहिए, मनोधर्म से नहीं। अपने मन में जो आया वही ठीक है, ऐसा नहीं। हमें गुरु के पास जाके जानने का प्रयास करना चाहिए। और गुरु के पास जाने के बाद हमें क्या करना चाहिए? विनीत होकर जिज्ञासा करो और उनकी सेवा करो। तीन इंस्ट्रक्शंस आई हैं श्लोक में, बहुत क्लियरली समझने वाली है कि अगर आप गुरु से रियली आध्यात्मिक ज्ञान चाहते हो, वैसे अध्यात्म की हर चीज भौतिकता पर भी कुछ हद तक लागू होती है, तो यानी कि हमें भौतिक लाइफ में भी अगर कोई ज्ञान चाहिए तो भी यही तीन प्रोसेस हैं, लेकिन आध्यात्मिक ज्ञान के लिए तो, आध्यात्मिक उन्नति के लिए तो ये तीन चीजें बहुत जरूरी है कि हम गुरु के पास जाकर ये तीन पॉइंट पूरे करें। एक, विनीत भाव से उनसे हम बिहेव करें, ये नहीं कि हम उनसे एग्रेसिवली या गुस्से में या बदतमीजी से या लेस रिस्पेक्टफुली ट्रीट करें। गुरु के पास हमें विनीत भाव से, हम्बल वे में गुरु के पास जाना है। अगर रियली गुरु से कुछ लेना चाहते हो, नहीं तो फिर गुरु के पास मत जाओ, लेकिन अगर जाना है तो गुरुदेव के पास विनीत भाव से जाओ। That is the instruction of Gita, number one. Number two, उनसे जिज्ञासा करो। ये नहीं कि सिर्फ वहां जाके बैठे रहो, आप उनसे समझिए। देखिए ध्यान से तो सारे शास्त्र बेसिकली प्रश्न उत्तर हैं। Bhagavad Gita प्रश्न उत्तर है, श्रीमद् भागवतम प्रश्न उत्तर है। तो बेसिकली शास्त्रों में प्रश्न उत्तर ही है। अर्जुन जी ने अगर कृष्ण से प्रश्न नहीं किए होते तो उन्होंने शायद जवाब नहीं दिए होते, तो ये Bhagavad Gita कहां से आती। इसी तरह से परीक्षित महाराज ने अगर शुकदेव गोस्वामी से प्रश्न नहीं किए होते तो श्रीमद् भागवतम की नॉलेज कैसे मिलती। तो कहीं ना कहीं हमें गुरु के पास जाके प्रश्न भी करने चाहिए।
और साथ साथ उनकी सेवा करो। सेवा करने में हम गुरु को किसी भी रूप में सेवा कर सकते हैं। बेसिकली जो मुख्य सेवा है वो है कि गुरु की जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको हम पूरा करें। अगर हम गुरु की सेवा कर रहे हैं, मालिश कर रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, खाना खिला रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन गुरु जो बात कहता है वो सुननी नहीं, तो वो अपने आप में कंप्लीट नहीं है। तो मेन क्या है कि हमें गुरु की सेवा करनी चाहिए, मीन्स गुरु की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करने की मैक्सिमम कोशिश करनी चाहिए, बल्कि कोशिश क्या करना ही चाहिए। सो, Bhagavad Gita के अनुसार अगर हमें आध्यात्मिक उन्नति चाहिए तो उसके लिए हमें नॉलेज लेने के लिए गुरु के पास जाना चाहिए और उसके बाद तीन बातें हैं, विनीत भाव से जाइए, जिज्ञासा कीजिए और उनकी सेवा कीजिए। आगे श्री भगवान इसमें बता रहे हैं श्लोक में कि स्वरूप सिद्ध व्यक्ति तुम्हें ज्ञान प्रदान कर सकता है क्योंकि उन्होंने सत्य का दर्शन किया है। अब डेफिनेटली अगर हम भगवान के बारे में जानना चाहते हैं तो क्योंकि गुरु भगवान के दर्शन कर चुका है, क्योंकि गुरु भगवान के बारे में तत्व से जानता है कि भगवान क्या है, उन्हें कैसे प्राप्त किया जा सकता है, तो वही बता सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप मेरे से किसी जगह के बारे में पूछें, से फॉर एग्जाम्पल आप मुझसे जयपुर शहर के बारे में पूछे, तो मैं जयपुर शहर जा चुका हूं, तो अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं जयपुर शहर के बारे में आपको बता सकता हूं कि दिल्ली से जयपुर कैसे जाया जाए, वहां पर गोविंद देव जी का मंदिर कहाँ है, कैसे, कितने बजे उनके दर्शन होते हैं, क्योंकि मैंने वो मंदिर देखा हुआ है। नहीं तो भी शायद कोई अंदाजा मारेगा कि चलो वहां होता होगा, शायद ऐसे दर्शन होते होंगे, शायद ये होता होगा। तो इसी तरह से जिसने भगवान को देखा हुआ है वो इजीली बता सकता है कि भगवान कैसे और उनके दर्शन कैसे प्राप्त किए जा सकते हैं। तो इसलिए इस Gita की क्लियर इंस्ट्रक्शन है कि हमें गुरु के पास जाना चाहिए और उनसे भक्ति विनीत भाव से जिज्ञासा करके उनकी सेवा करके सीखनी चाहिए। हरे कृष्णा।